तो हम बात कर रहे थे अभी कि अगर बच्चे का australia rejection है और दोबारा वो बच्चा australia जाना चाहता है तो सिंगापुर उसको कैसे बेनिफिट दे सकता है, राइट? अब बच्चा कहता है कि नहीं मेरे को सिंगापुर नहीं जाना है, मेरे दिमाग में फिर भी एक परसेंट, क्योंकि वहम की कोई दवाई नहीं है, वो किसी के पास भी नहीं है। हम आपको गाइड कर सकते हैं, इतना पुराना काम कर रहे हैं और इतना तजुर्बा है, और ये भी पाथवे हमें सबसे पहले आठ दस साल पहले बच्चों ने गाइड किया। जो बच्चों की मान लीजिए उनकी फाइनेंशियल पोजीशन नहीं थी australia जाने की, या एकेडमिक प्रोफाइल उतना स्ट्रांग नहीं था, कोई कोई ना कोई प्रॉब्लम आई जिनको हमने मान लो कहीं के rejection हो गए या कुछ है तो सिंगापुर भेजा, वो बच्चे वहाँ से जाके australia जाके हमें कॉल करते थे कि हम वहाँ पहुँच गए। ये हमें बच्चों ने रास्ता दिखाया, फिर यूनिवर्सिटियों ने हमें बुलाया और फिर हमने बच्चों को डालना शुरू किया। मतलब इतना ये टेस्टेड है, ये कोई नया वो नहीं है हमारा कि जो हम आज कर रहे हैं। हाँ, मैं ये बच्चों को नहीं कि खाली हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट का छोटे से किसी college में डाल दिया, वहाँ बच्चा जो है आ, क्योंकि उसके पास कोई पाथवे बाहर जाने का सेकेंड ईयर का नहीं है, university offer Letter नहीं है, लेकिन फिर भी बच्चा कहता है कि मैं नियर बाई कंट्री जाना चाहता हूँ, चलो australia नहीं बना। New Zealand crime free country है, रहने में बहुत सुंदर है, फीस आफ्टर visa जाती है, मतलब सारे प्लस पॉइंट हैं। माइनस पॉइंट एक ही है कि सिक्स मंथ होल्ड फंड जाते हैं। उसका प्लस पॉइंट हम कैसे बना सकते हैं कि इस टाइम बार बार मैं बोल रही हूँ कि बैंक लोन बड़े इजीली दे रहे हैं, तो आप हंड्रेड परसेंट लोन लेके भी जा सकते हो। तो न्यूजीलैंड आपके लिए एक बहुत अच्छा स्टडी डेस्टिनेशन बन सकता है और बच्चे जा रहे हैं और बहुत बच्चे वहाँ सेटल हुए हैं न्यूजीलैंड में। सबसे बड़ी बात यह है कि इतना ऑनेस्ट कंट्री है कि आप बाकी कंट्री में कहते हो नहीं जी मेरे को PR नहीं चाहिए, मेरे को वापस आना है, जबकि आपको PR चाहिए। अंदर से आप जा ही इसलिए रहे हो कि आपको PR चाहिए, लेकिन न्यूजीलैंड वाले कहते हैं आप ऑनेस्टली लिख दो कि मेरे को वहां पे जॉब मिल गई, PR मिल गई, तो I can settle there. तो इससे अच्छा कंट्री क्या मिलेगा जहां आपको कोई झूठ बोलने की जरूरत नहीं है, कोई कुछ नहीं है, और फीस visa के बाद देनी है। तो आप बहुत अच्छा, जो भी बच्चे परेशान हैं australia जाना है, तो बिल्कुल साथ में जो है आपका न्यूजीलैंड है। और इसमें डिप्लोमा ऑप्शंस भी हैं जो बच्चों को australia में नहीं मिलती हैं। डिप्लोमा में australia में visa सक्सेस रेट खाली सिक्स परसेंट है, तो यहाँ डिप्लोमा भी है, डिग्री भी है। ये है कि बच्चे डिग्री इसलिए लेते हैं कि पोस्ट स्टडी वर्क परमिट उनको लंबा मिल जाए, तो यहाँ डिप्लोमा भी है, डिग्री भी है। तो ये ऑप्शन भी आपकी अच्छी हो सकती है।
न्यूजीलैंड की। उसके बाद कनाडा चल ही रहा है। जो बच्चा australia में जिसने अप्लाई किया है वो हंड्रेड वन परसेंट कनाडा के लिए एलिजिबल है। इन दिनों जो थोड़ा सा आया था मार्केट में कि बच्चों को जॉब नहीं मिल रही या कुछ, मैं कहती हूँ अब जॉब करने नहीं जा रहे, अब अगले शुरू के छह महीने पढ़ने में ध्यान लगाओ, उसके बाद आपकी सेटिंग होनी शुरू हो जाती है। तो ये कुछ चीज़ें मैं बच्चों को गाइड करना चाह रही हूँ कि कोई australia के पीछे पड़े हैं, हम ज़बरदस्ती पड़े हैं, अगर 21 पास आउट हैं, 22 पास आउट हैं, rejection आ गई, डेली यही कॉल्स आ रही हैं, GTE अप्रूव नहीं हुआ। हाँ, अगर आपका एलिजिबल प्रोफाइल है, 23 पास आउट हो, में सीबीएसई पास आउट हो, कोई टेंशन नहीं है, 23 पास आउट हो, subjects medical non medical commerce के हैं तो अच्छी बात है आपकी। फाइनेंशियल documents की हमें उतनी टेंशन नहीं होती क्योंकि आजकल बैंक बहुत इजीली लोन दे रहे हैं। अगर आपकी इनकम टैक्स रिटर्न ठीक है, बिजनेस एग्जिस्ट करता है या फार्मर के लिए पाँच एकड़ लैंड उनके पास है तो बैंक बहुत इजीली लोन दे रहा है। इसलिए australia में उतना स्ट्रगल नहीं अगर प्रोफाइल नीट एंड क्लीन हो।